नमस्कार, Drishti PCS के यूट्यूब चैनल पे आपका फिर से स्वागत है। मेरा नाम है संजूर और आज हम आपके लिए बीपीएससी उनहत्तरवीं प्रारंभिक परीक्षा में रक्त संबंध चैप्टर को लेकर आए हैं। तो अभी तक आप लोगों ने जो भी चैप्टर देखा होगा आपको बहुत ही मजा आया होगा और आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। तो बीपीएससी की परीक्षा से जो भी महत्वपूर्ण चैप्टर है बीपीएससी की परीक्षा के लिए हम उसको यहाँ पे करा रहे हैं। तो रीजनिंग में ये जो ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, एक क्वेश्चन हर साल। तो आज हम लोग रक्त संबंध पे चर्चा करेंगे, थोड़ा सा इसके बेसिक कॉन्सेप्ट को समझेंगे, उसके बाद हम सीधे क्वेश्चंस पे आएंगे और उससे आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझाने की कोशिश करेंगे। तो आप हमारे साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पे लाइक करें, वीडियो पे कमेंट करें और लोगों तक भी वीडियो हमारा जरूर पहुंचाएं। टेलीग्राम से के चैनल से जुड़ के आप वहां से पीडीएफ को जरूर डाउनलोड करें और वीडियो के लिंक को भी वहां से देख सकते हैं आप। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पे चर्चा कर लेते हैं कि इसका क्या कॉन्सेप्ट है, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस पे आएंगे। तो अगर रक्त संबंध की बात करें तो इसका क्या मतलब होता है कि आप जब आपस में, जब अपने परिवार के साथ रहते हैं, फैमिली के साथ रहते हैं, तो आप बहुत सारे रिलेशन में बंधे होते हैं। ठीक है, आपके माता हैं, आपके पिता हैं, चाचा है, चाची है, मम्मी के परिवार की बात करें तो मामा है, नाना है, नानी है। ठीक है, तो हमारे पास एक्चुअली यहाँ पे दो रिलेशन होता है, एक पैटर्नल होता है, एक मैटरनल होता है। मैटरनल का मतलब है कि मम्मी के साइड का रिलेशन, पैटर्नल का मतलब होता है पिताजी के साइड का रिलेशन। तो पिताजी के साइड का जो रिलेशन होगा, उसके जो पिताजी हैं या मम्मी के जो पिताजी हैं, दोनों को हम लोग इंग्लिश में तो ग्रैंडफादर ही कहते हैं, हिंदी में नाम चेंज हो जाता है। तो हम लोग इन्हीं सब बा-, बातों पे चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान किस किस बात का रखना है, सबसे पहले यहाँ पे आपको फैमिली ट्री बनाने आना चाहिए, उसके बाद आपको रिलेशन को पहचानना या इस्टेब्लिश करना आना चाहिए, उसके बाद आपको जेंडर का पता होना चाहिए जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, मेल है या फीमेल है। मेल को हम लोग यहाँ पे जनरली प्लस से और फीमेल को हम लोग जनरली माइनस से यहाँ पे डिनोट करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे जनरेशन गैप का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। अगर जनरेशन गैप का ध्यान नहीं रखेंगे या उसको नहीं लेके चलेंगे तो आपके क्वेश्चन गलत हो जाएंगे। पांचवी बात है कि जब आप ये सब इस्टेब्लिश, ये सब चीज़ों को आप कर लें तो आपको रिलेशन को ढूंढना आना चाहिए कि आप रिलेशन को फिर ढूंढ पा रहे हैं कि नहीं। यहाँ पे तो रिलेशन को इस्टेब्लिश करेंगे और फिर बाद में क्वेश्चंस में जो रिलेशन पूछा जाएगा उसको आपको फाइंड करने आना चाहिए, फाइंड आउट, रिलेशन को फाइंड आउट करने आना चाहिए। ठीक है।
तो हम लोग इन सब टॉपिक पे चर्चा करते हैं। सबसे पहले फैमिली ट्री क्या होता है? फैमिली ट्री का मतलब है कि आप जब आपको क्वेश्चन में जब दिया जाता है कि बी ए का पिता है, ए सी की माता है, तो आपको उसको ट्री में बनाना है। एक मतलब आपको वेन डायग्राम, हाँ, वेन डायग्राम नहीं, एक लाइन डायग्राम में आपको बनाने आना चाहिए, उसी को फैमिली ट्री कहते हैं। रिलेशन स्टैब्लिश करने का मतलब है, जैसे कहा जा रहा है कि ए बी की माता है, तो आप ऐसा ना कि बी को ए की माता बना दें क्वेश्चन के अंदर। अगर ए बी की माता कहा जा रहा है तो आपको ए को ही माता बनाना है बी की, ना कि बी को माता बनाना है ए की। तो ये सब गलती हो जाती है जनरली। जेंडर का मतलब है कि अगर ए बी की माता है तो यहाँ पे साफ साफ पता चल रहा है कि ए यहाँ पे फीमेल है, बी की माता है तो बी के बारे में यहाँ कुछ भी नहीं दिया गया, तो आप अपने मन से ना मान लें कि बी पुत्र है या पुत्री है। ये गलती ना करें, इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन गलत होने की संभावना बढ़ जाती है। तो जेंडर का ध्यान रखना है। अगर जब तक ना कहा जाए तो हम किसी को भी अपने मन से मेल या फीमेल नहीं मानेंगे, उसको डाउट के केस में रखेंगे। जनरेशन गैप का मतलब ये होता है कि अगर ए बी की माता है तो जाहिर सी बात है कि ए बी से एक जनरेशन ऊपर होंगी, बी ए से एक जनरेशन नीचे होगी, तो हमको जनरेशन गैप जरूर याद रखना है और जरूर ध्यान में रखना है बनाते समय। अभी बताएंगे क्या होता है जनरेशन गैप। उसके बाद जब लास्ट में आपसे पूछा जाए कि ए का बी से क्या रिलेशन है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि ए का रिलेशन बी से पूछा जा रहा है, ना कि बी का रिलेशन ए से पूछा जा रहा है। तो इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। और अगर इन सब चीजों का आप ध्यान नहीं रख पाते हैं तो जाहिर सी बात है ब्लड रिलेशन जितना आसान लगता है देखने में उतना ही कठिन हो जाता है जब एग्जाम में आप उसको सही तरीके से या सही तौर तरीके से नहीं बनाते हैं। आ, मतलब डेली लाइफ में तो आप बहुत आसानी से रिलेशन बता देते हैं, अच्छा वो मम्मी का ये वो बता दीजिएगा, लेकिन जब एग्जाम में बनाने की बात आती है ना तो आप बहुत ही कंफ्यूज हो जाते हैं और गलती होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो फैमिली ट्री का मतलब है जैसे कहा जाए कि ए बी की माता है तो ए बी की माता है, बी सी का पिता है तो बी सी का पिता है, सी डी की बहन है तो सी डी की बहन है, डी का विवाह एफ से हुआ है तो डी का विवाह एफ से हुआ है, एफ जी की माता है तो एफ जी की माता है तो ये मेल हो गया। तो इस तरह करके हम लोग को फैमिली ट्री बनाना है, इसी को कहते हैं फैमिली ट्री। अब इसी में बता देंगे रिलेशन स्टैब्लिश्ड। आपने देखिए रिलेशन कितने अच्छे से स्टैब्लिश किया कि ए को बी की माता बनाया, बी को फिर क्या बताया सी का पिता, सी और डी को आपस में भाई बहन बनाए, फिर डी का विवाह एफ से कराया, एफ जो है जी की माता हो गई तो ऑब्वियसली डी पिता हो गए। जी के बारे में कोई भी जानकारी नहीं है तो हम कभी भी नहीं बताएंगे कि जी यहाँ पे कौन है। उसी तरह यहाँ पे जेंडर भी समझ गए होंगे कि प्लस का मतलब यहाँ पे मेल हो रहा है, माइनस का मतलब यहाँ फीमेल हो रहा है।
ठीक है ना, ये भी तय हो गया। जनरेशन गैप आपको साफ साफ दिख पा रहा होगा, ये क्या है, generation one, generation two, generation three, generation four, मतलब ये पहला जनरेशन, ये दूसरा जनरेशन, ये तीसरा जनरेशन, ये चौथा जनरेशन। इसका क्या मतलब हुआ कि ये ये मान लेते हैं कि आपका जनरेशन है, ये समझ लीजिए कि अगर आप हैं यहाँ पे तो इसके ऊपर आपके पिता का जनरेशन, पिता के ऊपर मतलब माता पिता का जनरेशन कह सकते हैं, है ना, और आपसे नीचे आपके पुत्र या पुत्री का, ठीक है ना, जनरेशन। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है बहुत अच्छे तरीके से, तो तभी आप बना पाएंगे। अब हम एक चीज़ और बताते हैं कि सेम जनरेशन में कौन कौन लोग आते हैं। तो जैसे आप हैं तो आपके जनरेशन में आपके भाई बहन, ठीक है, आपके चाचा के लड़के, चाचा की लड़की, मामा के लड़के, मामा की लड़की, जिसको कजन कहते हैं आप लोग, आपकी वाइफ, ठीक है, son brother in law, sister in law, ठीक है, ये सब आपके सेम जनरेशन में आएंगे। आपसे एक जनरेशन ऊपर कौन कौन लोग आते हैं, तो आपके पिता, आपकी माता, आपके सास, आपके ससुर, चाचा, मामा, ताई, बुआ, फूफा, ये सब आपसे एक जनरेशन ऊपर है। आपसे दो जनरेशन ऊपर कौन होंगे, तो आपके पिता के पिता, मतलब आपके दादा, माता के पिता, नाना, दादी, नानी, है ना, इस तरह के लोग आपसे दो जनरेशन ऊपर चले गए। आपसे एक जनरेशन नीचे कौन होंगे, आपकी पुत्री, पुत्र, भतीजा, भतीजी, भांजा, भांजी, है ना, ये कौन होंगे, आपसे एक जनरेशन ऊपर। आपकी बहू भी, आपका दामाद भी आपसे एक जनरेशन नीचे। दो जनरेशन नीचे आपके पोता, पोती, नात, नाती, नातिन, ये सब आपसे दो जनरेशन नीचे। अब समझ गए ना, तो कौन आपके सेम जनरेशन में है, कौन एक ऊपर, कौन दो ऊपर, कौन एक नीचे, कौन दो नीचे भी आप समझ सकते हैं। तो बहुत आसानी से आप लोगों को ये सब चीज़ों का ज्ञान हो गया होगा। तो अब हम लोग सीधे क्वेश्चन पे आते हैं, ज़्यादा डिस्कशन करने से फायदा नहीं है, क्वेश्चन में आपको ज़्यादा समझ आएगा। एक लड़के की ओर इशारा करते हुए शीला ने कहा, उसकी मां का भाई मेरे बेटे महेंद्र का पिता है, तो लड़का शीला से कैसे संबंधित है? तो देखिए, एक लड़के की ओर इशारा करते हुए शीला ने कहा, मान लेते वो लड़का यही है, इसकी ओर इशारा करके शीला कहती है कि उसकी मां, मतलब लड़के की मां है ये, ठीक है, फीमेल मेंबर है, ये लड़का मेल मेंबर है, उसकी मां का भाई ये मेल मेंबर है और ये लड़, लड़के की मां का भाई है, मेरे बेटे महेंद्र का पिता है। तो मेरे बेटे महेंद्र का पिता होने का मतलब किसके किसके बेटे, शीला की बेटे महेंद्र का पिता। तो हम कहेंगे कि शीला के बेटे महेंद्र का पिता होने का मतलब ये महेंद्र है यहाँ।
ऐसे सोच लीजिए, ये महेंद्र का पिता हो गया, ये इसका पुत्र हो गया, और शीला कहाँ हो गई, जाहिर सी बात है शीला इसकी वाइफ हो गई, तभी तो। अब लड़का शीला से कैसे संबंधित है, तो लड़का यहाँ है, ठीक है ना। अब देख लीजिए लड़का यहाँ पे शीला से कैसे संबंधित हो जाएंगी, ये दोनों आपस में पति पत्नी है, ये इसकी कौन हो जाएगी, बहन हो जाएगी। बहन का तो ये बहन का लड़का क्या हो जाता है, तो आराम आराम से आप बता देंगे कि भांजा है ना। तो हम कह सकते हैं कि लड़का जो है ना शीला का क्या लगेगा, भांजा लगेगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, ये सब क्वेश्चन को हम लोग फैमिली ट्री से बना लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि ए बी के पुत्र के पुत्र का भाई है, तो ए का बी से क्या संबंध है। देखिए ये भी क्वेश्चन बढ़िया है। ए जो है ना वो बी के पुत्र, बी का ये पुत्र हो गया, का पुत्र ये हो गया, है ना, बी के पुत्र का पुत्र का भाई है कौन, ए, है ना। ए जो है वो बी के पुत्र के पुत्र का भाई है, बहुत आसानी से लिख दिया आपने। तो ए का बी से क्या संबंध है, तो ए का बी से देख लीजिए क्या संबंध है, पोता ही तो लगेगा, नहीं लगेगा। ये इस आ, ये इसका भाई, भाई का पिता, पिता का पिता, दादा, तो हम कहेंगे कि ए जो है ना वो पोता है बी का। बी क्यू का पिता है, बी के केवल दो बच्चे हैं, क्यू आर का भाई है, आर पी की पुत्री है, ए पी की पोती या नातिन है, ध्यान रखिएगा। एस ए का पिता है तो एस का क्यू से क्या संबंध है, ठीक है। अब देखिए बी यहाँ पे क्यू का पिता है, तो बी एक जनरेशन ऊपर, क्यू का पिता बी मेल। बी के केवल दो बच्चे हैं, तो लीजिए एक बच्चे ये और एक बच्चे यहाँ पे और हो गए, ठीक है। क्यू जो है वो आर का भाई है, क्यू जो है ना वो आर का भाई है, तो दो बच्चे भी हो गए आर और क्यू। आर जो है वो पी की बेटी है, तो लीजिए आर जो है वो पी की बेटी है, मतलब पी और बी आपस में पति पत्नी हो गए, ये पत्नी है, है ना। ए पी की पोती या नातिन है। अब देख लीजिए ए जो है वो पी की पोती या नातिन है, तो जाहिर सी बात है इसकी पुत्री तो नहीं होगी, क्योंकि अगर इसकी पुत्री रख देंगे तो क्या हो जाएगी, पोती हो जाएगी, और इसकी पुत्री रखेंगे तो नातिन हो जाएगी। अच्छा रख सकते हैं, ऑब्लिक लिखा हुआ है, लेकिन अब आगे देखते हैं कि एस जो है ना वो ए का पिता है, तो एस ए का पिता होने का मतलब है कि यहाँ पे पिता अब दो दो लड़का तो नहीं हो सकता ना मैरिड कपल, तो जाहिर सी बात है अब यहाँ पे एस को रखना पड़ेगा, और एस ए का पिता है तो इसका मतलब है कि ये इसकी नातिन होगी, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि एस का क्यू से क्या संबंध है, तो एस क्यू को क्या बोलेगा, देख लीजिए ये इसकी क्या हो जाएगी। देखिए ये दोनों आपस में बह, भाई बहन है, और बहन और यहाँ पे अच्छा नहीं ये दोनों आपस में ठीक है भाई बहन है, और बहन का हस्बैंड इसको क्या बोलेगा, ब्रदर इन लॉ ही ना। तो क्यू जो है ना, एस जो है वो क्यू का क्या है, ब्रदर इन लॉ है, मतलब जीजा जी कह सकते हैं आप उसको।
अब बढ़िया क्वेश्चन है, निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें कि ए गुना बी का मतलब है ए बी का पिता, ए प्लस बी का मतलब है ए बी की पत्नी, ए डिवाइडेड बाय बी का अर्थ है ए बी की बेटी और ए माइनस बी का अर्थ है ए बी का पुत्र। तो समीकरण है पी माइनस क्यू गुना R plus S minus T में दिए गए संबंधों के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सत्य है। अब देखिए यहाँ पे आपको ए बी दिख रहा होगा, यहाँ पे P Q R S T में कहीं भी ए बी नहीं है, तो आपको उस ए बी से कुछ मतलब नहीं है ज्यादा लेना देना। बस आपको ये समझना है कि ये जो सिंबल है ना, प्लस, गुना, भाग और माइनस, इससे मतलब है। गुना का मतलब ये हुआ कि पहला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का पिता होगा, यहां पे जो भी होगा गुना मतलब क्यू जो है ना आर का पिता है, ये समझिए एक्चुअल में ये होता है। प्लस का मतलब है कि पहला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की पत्नी है, डिवाइड का मतलब है कि पहला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की बेटी है और माइनस का मतलब है कि पहला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का पुत्र है। अब आपको इस, इसमें जो सिंबल है उसको आपको मतलब देखना है कि उसमें क्या रिलेशन स्टैब्लिश्ड हो रहा है। तो हम सबसे पहले देख पा रहे हैं यहाँ पे दो दो उठाइए। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे P minus Q, minus का क्या मतलब है कि P Q का पुत्र है, तो P जो है वो Q का पुत्र है, तो एक जनरेशन ऊपर हो गया Q, P Q का पुत्र हो गया। Q गुना R, Q जो है ना वो R का पिता है, Q क्या है, R का पिता है, तो लीजिए Q R का पिता भी हो गया। R plus S का मतलब है R S की पत्नी है, R जो है वो S की पत्नी है, मतलब S यहाँ पे मेल मेंबर हो गया, आपस में पति पत्नी हो गए। S minus T का मतलब है S जो है वो T का पुत्र है, S जो है वो किसका पुत्र है, T का, तो T यहाँ पे रख दिए। अब आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा संबंध सत्य है, आर पी की माता है क्या, गलत, आर पी एक जनरेशन में, ये तो ऐसे भी गलत हो गया। एस और पी भाई बहन है, मतलब भाई है, एस पी का भाई ना, बिल्कुल नहीं। टी एस का पिता है क्या, टी जो है ना वो एस का पिता है, ये तो बिल्कुल दिख ही रहा है। नहीं, टी एस का पिता है ये आप गारंटी के साथ नहीं कह सकते, क्यों? क्योंकि यहाँ पे टी का जनरेशन फाइंड आउट नहीं है, प्लस माइनस कुछ भी हो सकता है, मेल या फीमेल हो सकता है। तो हम कहेंगे कि उपर्युक्त में से कोई भी यहाँ पे संबंध सत्य नहीं है, गारंटी के साथ आप नहीं बता सकते कि यहाँ पे टी एस का पिता है, क्योंकि यहाँ पे टी एस की माता भी हो सकती है। तो मेरा सही जवाब है ऑप्शन नंबर ई। फिर से अगला क्वेश्चन हाँ उसी तरह का है, इसमें थोड़ा सा चेंजेज है कि निम्नलिखित जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़े और दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। P गुना Q का अर्थ है पी क्यू का पिता है, P plus Q का अर्थ है पी क्यू की पत्नी है, P divided by Q का अर्थ है पी क्यू की पुत्री है और P minus Q का अर्थ है पी क्यू का पुत्र है। तो यह स्थापित करने के लिए Q question mark R divided by S Guna T अभिव्यक्ति में क्यू टी का भांजा है तो प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? मतलब आप यहां पे क्या रख देंगे जो कि क्यू टी का भांजा बना देगा, मतलब अभी नहीं बना रहा। अब एक अच्छी बात आपको बताते हैं, यहां गुना का मतलब क्या है कि पहला व्यक्ति दूसरे का पिता, प्लस का मतलब पहला व्यक्ति दूसरे की पत्नी, डिवाइड का मतलब है पहला व्यक्ति दूसरे की पुत्री, और माइनस का मतलब है कि पहला व्यक्ति दूसरे का पुत्र है। अगर हम यहाँ पे प्लस रख दें एक मिनट के लिए तो P plus क्या हो जाएगा, Q plus R हो जाएगा। और यहाँ पे देख रहे हैं प्लस का मतलब है पत्नी, और यहाँ पे Q भांजा है मतलब Q होना चाहिए मेल, Q हो जाएगी यहाँ पे फीमेल। तो जाहिर सी बात है प्लस तो हम लोग कभी नहीं ले सकते, तो हम कहेंगे कि प्लस यहाँ पे नहीं ले सकते, ठीक है। तो ये ऑप्शन आप काट सकते हैं। अब हम अगर गुना ले लें तो देखते हैं गुना में क्या मेल है, तो हाँ गुना में भी मेल है, माइनस में भी मेल है, तो हम लोग को दो चेक करना पड़ेगा, एक गुना का और एक माइनस का। तो Q गुना R डिवाइडेड बाय S गुना T, यही है ना, इसको चेक कर लीजिए। तो Q गुना R का मतलब है Q R का पिता है, तो Q जो है वो R का पिता हो गया, ठीक। R डिवाइडेड बाय S का मतलब है कि R जो है ना वो S की बेटी है, तो R जो है वो S की बेटी हो गई, तो ये माइनस और ये दोनों आपस में पति पत्नी हो गए। अब S गुना T का मतलब है फिर से S जो है वो T का पिता है, S जो है ना वो T का पिता है, तो S T का पिता तो ऐसे भी नहीं हो सकता, यहाँ पे ये फीमेल मेंबर होगी, S को पिता तो बना ही नहीं सकते, तो ये अभिव्यक्ति ही गलत हो जा रहा है गुना रखने से, ये भी गलत हो गया। माइनस लेके चलिए, शायद काम बन जाए, यहाँ पे माइनस रख देते हैं, हो सकता है कि काम बन जाए, नहीं बनेगा तो फिर देखते हैं आगे। Q minus R, R का माइनस का मतलब है कि PQ का पुत्र, मतलब Q जो है वो R का पुत्र है, ठीक है, हो गया। R डिवाइडेड बाय S का मतलब है कि R S की पुत्री है, R जो है ना वो S की पुत्री है, ठीक है, ये भी हो गया, R S की पुत्री। S गुना T का मतलब है कि R जो है वो S का पिता है, R जो है वो S का, सॉरी यहां पे S गुना T है ना मेरे पास, तो S जो है ना वो किसका पिता है, T का पिता है। S यहाँ पे T का पिता हो जाएगा, तो इसको पिता बना दीजिए। अब देखिए Q T का भांजा हो रहा है क्या, Q जो है वो T का भांजा हो रहा है, तो बिल्कुल हो रहा है, देख लीजिए इसकी इसका बेटा ये हो गया, और ये जाहिर सी बात है मेल हो या फीमेल हो उससे क्या मतलब है, ये Q जो है ना वो उसका भांजा ही होगा T का, Q जो है वो T का भांजा ही होगा, भाई भी होगा तो भांजा बोलेगा, बहन भी होगी तो भांजा ही है। तो हम कह सकते हैं कि गुना रखने से मेरा आंसर सेटिस्फाई कर दे रहा है।
अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। के यू की बहन है, यू की शादी ई से हुई है, ई एस का पिता है, एन आई का पुत्र है, यू आई की सास है, ई का केवल एक ही बेटा है और कोई बेटी नहीं है, के का विवाह सी से हुआ है, एम सी की पुत्री है, तो एम यू से किस प्रकार संबंधित है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। के जो है यू की बहन है, के यू की बहन है, के के बारे में बहन के बारे में कहा जा रहा है, याद रखिएगा के बहन है ना कि यू। यू की शादी ई से हुई है, यू की शादी ई से करा दीजिए, पता नहीं है कौन मेल फीमेल है, छोड़ देते हैं। ई जो है एस का पिता है, अब पता लग जाएगा, पिता है, ये माता हो गई, ये भी हो गया। एन जो है आई का बेटा है, एन जो है वो आई का बेटा है, इसको अलग लिख लेते हैं क्योंकि अभी यहाँ पे एडजस्ट नहीं हो पाएगा। यू जो है आई की सास है, यू जो है आई की सास है, तो आई की सास होने का मतलब है कि आई की शादी किसी से हुई होगी, उसका उसकी माता होगी ये, ठीक है ना, यू आई की सास है। यहाँ पे ऐसे हम लोगों ने पुट कर लिया। अच्छा यहाँ पे रख सकते हैं, यू आई की सास है तो कह सकते हैं आई यहाँ रख दीजिए और एन को यहाँ रख दीजिए प्लस, ठीक है। एस के बारे में यहाँ कोई जानकारी नहीं है, छोड़ दीजिए। ई का केवल एक बेटा है, तो जाहिर सी बात है एक बेटा एस है और ये पत्नी हो गई इसकी, और कोई बेटी नहीं है, एक ही बेटा है कोई बेटी नहीं है, तो अच्छी बात है। के का विवाह सी से हुआ है, के का विवाह सी से कराइए, मेल मेंबर हो जाएंगे। एम जो है वो सी की पुत्री है, तो एम यहाँ पे सी की पुत्री हो गई। तो कहा जा रहा है कि एम का यू से क्या संबंध है, तो देख लीजिए एम का यू से क्या संबंध है, तो देख लीजिए इसकी माता है, माता की बहन। अब यू जो है एम को क्या बोलेगी, तो भतीजी तो बोलेगी, तो हम कहेंगे कि भतीजी है। एम जो है वो यू की क्या है, भतीजी है। अगला क्वेश्चन, यू एक ई की बहन है, ई का विवाह क्यू से हुआ है, क्यू एन का पुत्र है, यू के की माता है, जेड वी का पिता है, जेड का केवल एक पुत्र और एक पुत्री है, यू वी यू की बेटी है, आर ई का पुत्र है। तो कहा जा रहा है यदि एन एक्स की पत्नी है तो आर एक्स से किस प्रकार संबंधित है। तो देखिए हम लोग कहां से चलते हैं, सबसे पहले जो इंफॉर्मेशन है कि यू जो है ई की बहन है, तो यू ई की बहन हो गई। ई का विवाह क्यू से हुआ है, ई का विवाह क्यू से हुआ है, ठीक है। क्यू जो है एन का पुत्र है, क्यू जो है एन का पुत्र है, है ना, ये पुत्र है, ये महिला हो गई। यू के की मां है, यू जो है वो के की मां है।
यू के की माँ है, हो गया। जेड जो है वो वी का पिता है, जेड वी का पिता है, अभी नहीं पता। जेड का केवल एक पुत्र और एक पुत्री है, जेड को केवल एक पुत्र और एक पुत्री है, ये भी नहीं पता। वी यू की बेटी है, वी जो है यू की बेटी है। अब यहां पे कह सकते हैं वी यहां पे आ गया तो जाहिर सी बात है जेड यहां पे मेल मेंबर है, इसकी शादी से हुई होगी। और एक क्या कहा जा रहा है, और एक बात देखिए यहाँ वी यू की बेटी कह दिया, और एक बात ये कह रहा है कि जेड को केवल एक पुत्र और एक पुत्री है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे ये पुत्र हो जाएंगे और ये यहाँ पे मेल मेंबर होना ही है, तय बात है। आर जो है वो ई का बेटा है, तो आर को ई का बेटा बना दीजिए, बन गया, आर ई का बेटा बन गया। तो अब कह रहा है कि एन एक्स की पत्नी है, अगर एन जो है वो एक्स की पत्नी हो, एक्स यहाँ पे मेल मेंबर हो जाएगा, तो आर एक्स से कैसे संबंधित है, आर क्या लगेगा एक्स का, तो देख लीजिए ये पुत्र है दोनों का, अब पुत्र का पुत्र क्या होगा, पोता ही तो होगा। तो हम लोग यहाँ पे पोता या नाती पे क्लिक करेंगे, ऑब्लिक इसलिए लगा हुआ है क्यों, अगर गलती से ये हो जाती मतलब पुत्री इसकी तो ये नाती हो जाता, लेकिन यहाँ क्यों पुत्र है तो इसलिए यहाँ पे पोता होगा। ऑब्लिक इसलिए लगा दिया गया क्योंकि इंग्लिश में दोनों को ग्रैंड ग्रैंडसन ही कहते हैं, ग्रैंडसन ही कहते हैं। तो ठीक है, पोता है ना, मेरे लिए तो एक ऑप्शन दिख रहा है ना, तो हम लगा दिए ऑप्शन नंबर बी। तस्वीर में नमन की ओर इशारा करते हुए महेश ने कहा उसकी मां का केवल एक पोता है जिसकी मां मेरी बहन है, महेश नमन से कैसे संबंधित है। देखिए तस्वीर में नमन की ओर इशारा करते हुए महेश कहा, तो नमन को इशारा कर रहा है तो नमन ये रहा। नमन की मां ये हो जाएगी, नमन की मां का एक पोता है, नमन की मां का एक पोता है। तो देख लीजिए अगर नमन यहाँ मेल हो जाता तो हो सकता है इसी का पुत्र यहाँ पे उसका पोता हो जाता, लेकिन जरूरी नहीं है, हो सकता है कि नमन को एक भाई हो और इसका कोई पुत्र हो, ठीक है ना, तब भी ये पोता हो जाएंगे इसका। जिसकी मां मेरी बहन है, किसके बारे में बोल रहा है, का एक पोता है जिसकी मां, अब देखिए जिसकी मां या तो ये मां हो जाएगी या अगर इधर बात करें तो ये मां हो जाएगी। जिसकी मां मेरी बहन है मतलब किसकी, महेश, तो यहां पे महेश हो जाएगा मेल व्यक्ति इसकी, या महेश इधर हो जाता, ठीक है, ये इसकी बहन हो जाती। तो कहा जा रहा है कि महेश नमन से कैसे संबंधित है। अब देख लीजिए महेश यहाँ पे नमन से कैसे संबंधित होगा, अगर ये इसकी पत्नी हो जाती तो महेश का रिलेशन कुछ और हो जाता नमन से, लेकिन अगर मान लेते नमन के भाई की पत, पत्नी होती और उसका वो उसका वो भाई होता तो रिलेशन कुछ और हो जाता। तो यहाँ पे दो रिलेशन आ रहा है, तो हम कंफर्म नहीं बता सकते कि क्या होगा, तो हम कहेंगे आंकड़े अपर्याप्त है। मतलब यहाँ पे क्या है ना कि कुछ और डेटा देना चाहिए, इकलौता वर्ड यहाँ पे यूज हो जाता ना कि उसकी माँ का केवल एक पोता है जिसकी माँ मेरी बहन है। एक पोता कहते हैं ना, यहाँ पे कह देते जिसकी माँ का केवल एक पोता की जगह कहते कि आ, यहाँ पे नमन के बारे में कहा जाता है कि नमन जो है ना उसकी माँ का इकलौता बेटा है जिसका एक पोता है। अगर ऐसा कुछ रहा था तो हम कह सकते थे कि नमन ही वो व्यक्ति है जिसके बेटे के बारे में बात हो रही है। लेकिन जरूरी नहीं, हो सकता है नमन को कई और भाई हो तो उसका भी बेटा उसका पोता होगा ना। तो इस तरह से यहाँ पे आंकड़े अपर्याप्त है, ये सही ऑप्शन हो जाएगा। अगला और अंतिम question, O P M Q S और टी एक परिवार में छह सदस्य हैं, पी एम की मां नहीं है लेकिन एम पी का बेटा है। ओ और पी एक विवाहित जोड़े हैं, एस पी का भाई है, टी एम का भाई है, क्यू ओ की पुत्री है। तो कहा जा रहा है कि टी एस से किस प्रकार संबंधित है। तो देखिए हम यहां से चलते हैं कि यहां पे छह सदस्य हैं, ठीक है, यहां से चलते हैं। पी एम की मां नहीं है, पी जो है वो एम की मां नहीं है, मतलब पी पिता होगा, है ना, यही तो है ना, पी मां नहीं है तो पिता है। लेकिन जो एम है ना वो पी का बेटा है, लेकिन एम पी का बेटा है, तो दोनों मतलब क्या है, सन और फादर का रिलेशन है, ठीक है। ओ और पी एक विवाहित जोड़े हैं, तो चलिए ओ और पी को विवाहित जोड़े बना देते हैं, ये फीमेल हो जाएंगी। एस जो है वो पी का भाई है, टी एम का भाई है, टी जो है वो एम का भाई है। ओ क्यू की बेटी है, ओ जो है ना, सॉरी क्यू जो है ना वो ओ की बेटी है, तो क्यू ओ की बेटी होने का मतलब है कि मुझे लगता है कि ये सब आपस में भाई बहन है। क्लियर। तो आपसे पूछा जा रहा है कि टी जो है वो एस से कैसे संबंधित है। अब देख लीजिए, ये इसके पिताजी हो गए तीनों के, और ये इसका भाई हो गया, तो पिता का भाई हमेशा चाचा होता है, तो चाचा इसको क्या बोलेगा, भतीजा ही तो बोलेगा। तो टी जो है ना क्या होगा, भतीजा, भांजा इसलिए कहा गया कि सपोज कर लेते ये महिला होती तो फिर भांजा हो जाता, तो हम कहेंगे क्योंकि दोनों के लिए एक ही वर्ड है नेफ्यू इंग्लिश में, तो कहेंगे कि वो इसका नेफ्यू है, मतलब भतीजा है या भांजा कहते जब वो फीमेल मेंबर होती। तो इस तरह आज हम लोग ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन को समाप्त कर लिया है और कहीं ना कहीं इसके चैप्टर को भी समाप्त कर लिया है। तो विश्वास है कि आपको बहुत मजा आया होगा और क्वेश्चंस को समझने में भी आपको कोई डिफिकल्टी नहीं आई होगी, क्योंकि बहुत आसान तरीके से आपको बताया गया है। बहुत हाई लेवल क्वेश्चंस देखना है ब्लड रिलेशन के तो आप यूपीएससी चैनल पे जाके तीन पार्ट में कराया गया है ब्लड रिलेशन को, तो आप वहां जाके हमारे वीडियो को देख सकते हैं। आपको टेलीग्राम पे लिंक भी मिल जाएगा, वो आईएएस चैनल पे आ रहा है वीडियो, वहां पे हम लोग बहुत आराम आराम से करा रहे हैं क्योंकि 2024 के लिए हम लोग तैयारी करा रहे हैं। तो आप वहां पे भी जाके अपने अच्छे क्वेश्चन को, ब्लड रिलेशन के अच्छे क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं इसके देखने के बाद। पहले इसको जरूर देखिएगा क्योंकि आपके लिए यही काम का है। जिसको और अच्छे से समझना है तो आप वहां पे चेक कर सकते हैं।
तो जो भी बच्चे अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े, आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो इसी तरह आप हमारे साथ जुड़े रहें। 30 सितंबर को आपकी परीक्षा है, फॉर्म अप्लाई करने का डेट अब खत्म हो चुका है लगभग, या हो चुका होगा। तो आप, आप अपनी तैयारी में लग जाइए और ज़्यादा से ज़्यादा मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चंस को बनाइए, क्योंकि 10 नंबर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। कट ऑफ क्लियर करने में ये सबसे बड़ा, इसका बहुत बड़ा रोल होता है। तो चलिए अच्छे से तैयारी करिए और मैं आपको मतलब लगभग 30 सितंबर से पहले ठीक ठाक क्वेश्चंस करा दूंगा, जिससे कि आपको 10 नंबर लाने में बहुत ही मदद मिले। तो इसी तरह हम आपसे सप्ताह में 2 दिन मिलते रहेंगे, आप हमारे साथ जुड़े रहें 30 सितंबर तक और अपनी तैयारी को हमारे साथ जुड़ के बेहतरीन तरीके से करते रहें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए शुक्रिया।